Hello my dear students, welcome back in our digital classes. तो हम बात कर रहे हैं Chapter 4 Indices और आज हम बात करेंगे Mental Maths के बारे में. तो Mental Maths को देखते हैं, Mental Maths में जो सबसे पहला questions है, What is the successor of minus 2? मैंने आपको पीछी बताया था कि producer और successor में. Successor का मतलब होता है अगला चांप, तो successor निकालने के लिए हमेशा हमें उसमें प्लस 1 करना आता है. तो minus 2 plus 1 अगर करो गए, तो क्या निकल के आएगा? minus 1 निकल के आएगा, ठीक है? तो कि एक minus number एक plus number है, तो आपका answer क्या होगा? यहाँ पर minus 1 तो इस इसको ध्यान होगा है. Are all natural numbers integers? क्या सारे natural numbers integers हैं? तो देखो, natural numbers और whole numbers, आपको ध्यान होगा कि natural numbers जो है, वो counting number को कहते हैं. जो 1, 2, 3, 4, 5, यहाँ से start होता है, ठीक है? इसमें 0 भी include नहीं है, और इसमें negative numbers भी include नहीं है. तो इसका मतलब सारे natural numbers integers हैं, और all natural numbers integers हैं, natural numbers सारे ही integers हैं, ठीक है? लेकिन all integers are natural numbers नहीं होगे. तो यह statement इसका answer होगा, yes. यह सारे integers हैं, all natural numbers. What is the additive inverse of 4? देखो, additive inverse हमेशा opposite sign के साथ होता है. जैसे यह 4 दे रखता है, तो इसका additive inverse आपका minus 4 होगा. लेकिन अगर यह minus 4 दिया होता, तो इसका additive inverse जो होता है, वो plus 4 होता है. क्यों? क्योंकि additive inverse वो number होता है, जिसको उस दोनों number में add कर दिया जा है, तो result 0 आएगा. What is the opposite of the saving money? Saving का मतलब होता है positive, आपने पैसे को बचाया. तो आप उसको क्या करोगे? expense करोगे. मतलब बचाने के बज़ाए आपने क्या करना है? खर्च करना है. What is the value of minus 3 plus 3? तो absolute of minus 3 है. देखो absolute of minus 3 जो होगा, absolute value में क्या होता है? कि अगर absolute of minus 5 निकालेंगे, तो 5 आजाएगा. Absolute of 5 निकालोंगे, तो भी 5 आजाएगा. इस इसको ध्यान निकना. तो absolute of minus 3 जो है, वो क्या हो जाएगा? 3 हो जाएगा. 3 plus, और absolute of 3 क्या होगा? 3 होगा. तो 3 plus 3 क्या होगा हमारा? 6 हो जाएगा. What is the value of A in a statement? अब कहता है, A की value क्या होनी चाहिए? तो जाकि इसको दोनों को अगर add करे, 12 plus A करे, तो result 0 आएगा. तो मैंना भी आपको पता है, कि किसी भी number में, उसके additive inverse को अगर add कर दोगे, तो वो 0 हो जाएगा. तो यहाँ पर यह होना चाहिए, 12 plus minus 12, तब हमारा result क्या जाएगा? 0 हो जाएगा. तो क्या हो गया? A is equal to minus 2. ठीक है? What is the value of the expression? अब इस expression को अगर sort out किया जाए, तो इसकी value क्या होगा? तो हमारे पास दो negative terms है, plus 6 है. ठीक है? तो आप यहाँ तो चाहूँ तो पहले plus का का काम कर लो, तो minus 10 के साथ, या तो यह इन दोनों को add कर दो, या इन दोनों को add कर दो. बात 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 बात, तो minus 5, minus 10 क्या हो जाएगा? हमारा minus 25 हो जाएगा. और उसके बात क्या है? प्लस 6 हो जाएगा. ठीक है? तो minus 25 में जब आप 6 को add करोगे तो यानि कि subtraction करोगे तो result क्या आएगा हमारा 19 आएगा लेकिन 19 क्या होगा negative number क्योंकि absolute of 25 क्या है bigger है 6 से minus 25 क्या absolute value 6 से जादा है तो इसलिए हमारा यह answer क्या होगा minus 90 अगले वाले वीडियो को देखते हैं मतला अगले exercise को देखते हैं जो अगले exercise है वो है हमारा mcq the expressions whose value is minus 7 तो यहाँ पे हमें हर एक expressions को check करना पड़ेगा तो सबसे पहले आप expression a को देख लिजी यहाँ पे इसको sort out करते हैं 2 plus absolute of minus 4 plus absolute of minus 5 तो अगर आप इसको sort out करोगे तो यह हो जाएगा 2 plus absolute of minus 4 जो होगा वो 4 होगा absolute of minus 5 जो होगा वो 5 होजाएगा तो यह हमारा क्या जाएगा 11 होजाएगा ठीक है B को Check करते हैं B दिया हुआ है 2 minus absolute of 4 minus absolute of minus 5 तो इसको Solve करो 2 minus absolute of 4, 4 ही रह जाएगा minus absolute of 5 minus 5, 5 हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा? 5 plus 4, 9 और 9 में से 2 को minus करेंगे ये 2 minus 9 हो जाएगा और 2 में से 9 को minus करोगे तो minus 7 आड़ेगा तो ये आपका Answer हो जाएगा माइनस 25 तो expressions के दिया हुआ है questions को दिखिए आपको दिया हुआ है 350 plus minus 50 ठीक है plus minus 50 okay and plus minus 25 तो पहले मैं क्या करता हूँ दोनो negative ट्रम को add कर लेता हूँ तो दोनो negative ट्रम को अगर मैं add करूँगा तो यह हो जाएगा हमारा 350 plus और minus 5 50 minus 25 क्या हो जाएगा minus 75 हो जाएगा अब 350 में से minus 75 को minus कर दो तो यह आपका हो जाएगा 50 और 25 minus कर दो तो 275 और 275 हमारा positive रहेगा तो इसका answer आजाएगा 275 चाहिए उसके बाद successor of minus 100 अभी मैंने आपको बताया था कि जब आप successor निकालते हैं किसी भी number का तो उसमें plus 1 करना होता है तो minus 100 में plus 1 करोगे तो आपको क्या मिलेगा minus 99 मिलेगा तो this is the answer The number of odd integers between minus 6 and 4 6 और 4 के बीच में total odd integers कितने हैं तो सबसे पहले मैं 6 minus 6 से 4 के बीच में जो numbers आते हैं मैं उन सारी number को लिख देता हूँ तो minus 6 है minus 5 होगा minus 4 होगा minus 3 होगा minus 2 होगा minus 1 होगा 0 होगा 1 होगा 2 होगा 3 होगा तो यह सारे नंबर आपको आएंगे, माइनस 6 से माइनस 4 के बीच में यह सारे नंबर आते हैं, अब इन नंबर का आपको क्या पता करना है, odd integers, odd integers अभी वे ने आपको बताया था पीछे भी, odd integers वो होते हैं, जिसके unit position पे, 1, 3, 5, 7, 9 होते हो, तो यहाँ पे देखो, यह 5 odd integers हो गया, ठीक है, integers कह रहा है ना, यह minus 3 भी हमारा odd हो जाएगा, minus 1 भी odd हो जाएगा, 1 भी odd हो जाएगा, और 3 भी odd हो जाएगा, तो टोटल कितने numbers हैं हमारे पास, total 5 numbers है, ठीक है, the producers of minus 1, देखो, producers निकालने के लिए, किसी भी number का, producers निकालने के लिए, उसमें से 1 को minus करना होता है, तो minus 11, minus 1 करोगे, तो क्या आएगा, आपके पास minus 12 आएगा, क्या आएगा, minus 12 आएगा, ठीक है, तो यह MCQP हमने solve कर लिया, mental match भी देख लिया, तो आएए अगले questions को देखते हैं, अगला questions है हमारा mix bag से, तो mix bag में, जो सबसे पहला questions है, उसको देखिए, write the next two integers, write the next two integers, in the given sequence, तो यहाँ पर sequence के 20 के pattern को बटर लिए, चेक किजिए, 8 में से कितना minus करेंगे, तो 5 आएगा, तो अगर आप 8 में से minus 3 करेंगे, तो 5 आएगा, 5 में से minus 3 करेंगे, तो 2 आएगा, 2 में से minus 3 करेंगे, तो minus 1 आएगा, और minus 1 में से minus 3 करोगे, तो minus 1 में minus 3 करना है, तो left hand side में 3 step परोगे, तो कहाँ पहुँझाओगे, minus 4 पर पहुँझाओगे, माइनस 4 पर माइनस 3 करोगे तो कहां पहुँझाओगे माइनस 7 पर पहुँझाओगे अब इनको add करना है माइनस 105 प्लस 204 तो देखो एक positive number है और एक negative number है तो काम क्या करोगे subtraction का करोगे तो 204 में से 105 को माइनस किजिए क्योंकि plus minus जब दोनों ही sign होता है तो हम minus करते हैं तो 14 में से 5 जाएगा तो आपके पास 9 रह जाएगा ये 9 ये देखो 4 को 1 कैरी मिला 0 से लेकिन 0 ने 1 लिया 2 से ठीक है तो 2 तो 1 हो गया ये 10 हो गया 10 के बाद इसने 9 हो गया तो ये 14 हो गया 9 में से 0 माइनस करेंगे तो क्या आएगा 9 आएगा और 1 माइनस 1 कुछ नहीं अब ये 204 positive है 105 negative है तो 204 के absolute value जादा है इसलिए हमारा answer plus 99 ही रह जाएगा plus लिखने की अवशक्ता नहीं थी यहाँ पे अब 984 में से 597 को plus करना है तो क्योंकि ये plus minus दोनों है यहाँ पे ये positive number है ये negative number है तो काम subtraction का होगा और ऐसे भी देखो तो ये आप इसको चाहो तो ऐसे भी लिख सकते थे 984 plus minus क्या हो जाएगा minus हो जाएगा 597 तो आपको इस में से minus करना है तो 14 में से 7 minus करोगे तो क्या मिलेगा 7 में से 9 minus नहीं होगा ये 8 जो है 7 हो चुका है तो 17 हो जाएगा तो 17 में से 9 minus करोगे तो 8 आजाएगा और 9 जो है था वो 8 हो गया 8 में से 5 minus करेंगे तो 3 आजाएगा और ये positive number होगा 387 ठीक है? subtract करने के लिए कहा जा रहा है कि minus 965 से minus 330 को subtract करो बहुत हारदा negative number दोनों ही negative number है तो आप क्या करोगे? दोनों को add कर दोगे क्या कर दोगे? add कर दोगे दोनों ही negative है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? 5 आ जाएगा 6 प्लस 3 क्या जाएगा? 9 आ जाएगा 9 प्लस 3 क्या जाएगा 12 आ जाएगा लेकिन इसके पहले sign क्या रहेगा, negative का sign रहेगा अब यहाँ पे देखे, 217 minus minus है तो यह minus minus जो है, वो plus में convert हो जाएगा तो यह हो जाएगा 217 plus 110 तो 217 plus 110 करोगे, तो इसको add करो 7 plus 0 क्या आएगा, 7 आएगा 1 plus 1 क्या आएगा, 2 आएगा, ठीक है and 2 plus 1 क्या आएगा, 3 आएगा तो 327 इसका answer हो जाएगा What integer should be added to each of the following to get 0 मतलब क्या add किया जाए इन सब में तो हमको 0 मिलेगा तो सबका आपको additive inverse बताना है क्या बताना है, ध्यान रखिएगा आपको additive inverse बताना है क्या बताना है, मैं फिर से कह रहा हूँ additive inverse बताना है, ध्यान उपको सबका तो minus 64 का additive inverse क्या होगा plus 64 इसमें अगर हम plus 64 करेंगे तो result क्या आएगा हमारे पास 0 आएगा, 35 का additive inverse क्या होगा minus 35, इसको अगर plus करोगे तो यहाँ पर क्या आएगा, 0 आएगा 0 का additive inverse, 0 ही जायाएगा ठीक है,Harख है minus 1 का additive inverse क्या होगा plus 1 हो जाएगा ठीक है तो यह answer हो जाएगा ठीक है plus 64 minus 35 0 and plus 1 find the sum of the minus 500 successor अब minus 500 और इसके successor का sum चाहिए तो minus 500 का successor क्या होगा इसे एक number जादा तो एक number जादा यानि कि plus करोगे तो क्या हो जाएगा वो minus 499 अब यह दोनों ही number negative है तो इसको add करेंगे तो क्या हो जाएगा minus 999 add minus 125 to the sum of minus 35 and 235 तो sum of minus 35 and 235 तो पहले क्या करना है 235 में 235 में minus 35 को add करना है तो 235 में अगर minus 35 को add करोगे तो plus minus है तो यह subtraction होगा तो 235 में से 35 को minus कर दो तो 200 हो जाएगा और 200 में आपको क्या करना है minus 125 को add करना है क्या करना है minus 125 को add करना है 200 में तो यहाँ पे हमारे पास आया था 200 और 200 में हम क्या करेंगे plus minus 125 करेंगे तो plus minus दोनों ही है तो काम subtraction का हो जाएगा तो क्या जाएगा 75 यह answer हो जाएगा इसका answer हो गया 75 sum of 225 and sum of 225 and 325 from 921 तो इन दोनों का पहले आपको sum निकालना होगा तो पहले क्या करना होगा 225 plus minus 325 अब क्योंकि ये plus minus है तो इसका जब आप sum निकालेंगे यानि कि इसमें आपको calm subtraction का ही करना परेगा क्योंकि ये तो minus है और ये plus है ठीक है ध्यान दखिएगा इसको तो इस case में calm subtraction का होगा तो जो result आएगा वो आएगा आपका minus 100 ठीक है subtract the sum of this अब इसका sum हमने निकाल लिया अब उसको subtract करना है 921 से तो 921 minus minus 100 करेंगे तो 921 minus minus 100 करोगे subtract करना तो यह minus minus क्या हो जाएगा हमारा plus हो जाएगा यह क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो यह हो जाएगा 921 plus 100 तो finally answer क्या आएगा हमारे पास answer आएगा 1021 ठीक है यह जान रखिएगा so that the set of integer is committative under additions with an example committative का मतलब क्या होता है कि अगर A plus B कर दे और B plus A कर दे तो result एक ही आना चाहिए तो 5 plus 2 क्या आता है आपके पास 7 आता है और ज़रा 2 plus 5 देखिए तो क्या आता है आपके पास 7 आता है तो दोने जगा पे आपको same answer मिल रहा तो it means it is committative तो यह रहा MixWag, MCQ और हमने क्या देखा था Mental Mass देखा था